टीसीएस में तेजी देख रहे हैं और टीसीएस के अलावा बाकी आईटी स्टॉक्स का भी मोमेंटम आज ठीक ठाक है। दरअसल टीसीएस का बायबैक आज से खुल गया और 23 मार्च तक इसमें निवेशकों के लिए अपने शेयर टेंडर करने के मौके होंगे। बायबैक की डिटेल्स लेकर और इस बायबैक में अगर आप रिटेल इन्वेस्टर हैं, अपने शेयर टेंडर करते हैं तो एक्सेप्टेंस रेशियो क्या हो सकता है और उस एक्सेप्टेंस रेशियो के आधार पर आपके प्रॉफिट क्या हो सकते हैं। अगर आपने सिर्फ बायबैक के लिए स्टॉक खरीदे थे तो ऐसे लोगों के लिए एक रिसर्च लेकर हमारे सहयोगी पूजा त्रिपाठी जुड़ रही हैं। पूजा, बताइए क्या डिटेल्स हैं और आ, किस तरह के एक्सेप्टेंस रेशियो होंगे और आ, कैसे निवेशकों को फायदा होगा इस बायबैक का?
जी, टीसीएस का बायबैक आज से खुल चुका है और 23 मार्च तक ये खुला रहेगा। पहले तो इसकी कुछ डिटेल्स हम आपको बायबैक की बता देते हैं। 18,000 करोड़ का बायबैक कंपनी ने announce किया था, यानी कि कंपनी की 4 करोड़ शेयर्स वापस खरीदने की योजना थी और बायबैक का जो प्राइस था वो पैंतालीस सौ रुपये तय किया गया था, यानी कि अगर मौजूदा भाव से आज के प्राइस से कंपेयर करें तो करीब 25% ज़्यादा ये भाव नज़र आ रहा है। हम आपको बता दें कि इस बायबैक की जो रिकॉर्ड डेट थी वो तेईस फरवरी थी, यानी कि इक्कीस फरवरी तक एक शेयर होल्डर के पास मौका था कि वो इसमें पार्टिसिपेट कर सकता था। अगर आपने 21 फरवरी को टीसीएस के शेयर्स खरीदे होंगे तो फिर आप इस बायबैक में हिस्सा ले सकते हैं और इसमें पार्टिसिपेट भी कर सकते हैं। हम आपको बताएंगे कि इसमें फ़ायदा आपको कितना हो सकता है, आ, लेकिन आ, आ, एक कैलकुलेशन हमने की कि कितने शेयर्स यहाँ पर कंपनी लेगी, यानी कि एक्सेप्टेंस रेशियो कितना होगा। बावन शेयर्स टेंडर करने पर कम से कम सात शेयर्स यहाँ पर कंपनी लेगी, तो उस हिसाब से एक्सेप्टेंस रेशियो अगर हम कंपेयर करें तो 13.5% का होता है। बाकी ये भी डिपेंड करता है कि कंपनी कितने शेयर्स स्वीकार करती है, उस पर भी आपका फायदा निर्भर करता है। अब आपको बता दें कि टेंडर करने पर क्या फायदा होगा। सपोज आपने अगर बावन शेयर्स ले लिए हैं और आपके सारे के सारे शेयर्स एक्सेप्ट हो गए हैं बायबैक के जरिए से, यानी कि 100% एक्सेप्टेंस रेशियो आया है, तो उस केस में जो आपको फायदा होगा वो 20.9% होगा। ये जो हमने कैलकुलेट किया है ये 21 फरवरी के प्राइस पे किया है और 21 फरवरी को हम आपको बता दें कि करीब 3720 के पास शेयर कारोबार कर रहा था, तो उससे अगर कैलकुलेट करेंगे तो 20.9% का फायदा होगा। अगर 70% एक्सेप्टेंस रेशियो होता है, यानी कि बायबैक में आपके 36 शेयर्स एक्सेप्ट किए जाते हैं, तो उस केस में जो फायदा होगा आपको वो 14.6% का होगा। अगर 50% एक्सेप्टेंस रेशियो होता है, यानी कि 50% के हिसाब से अगर कैलकुलेट करें तो 26 शेयर्स अगर एक्सेप्ट होते हैं तो उस केस में जो फायदा होगा वो 10.5% का होगा और 13.5% अगर एक्सेप्टेंस रेशियो रहता है तो उस केस में जो फायदा होगा वो 2.8% का होगा। तो ये कैलकुलेशन की हमने कि आ, इस बायबैक में अगर आप पार्टिसिपेट करते हैं तो आपको किसका फायदा होगा, एक्सेप्टेंस रेशियो को ध्यान में रखते हुए। लेकिन यहाँ पर ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि अगर 21 फरवरी लास्ट डेट थी, अगर आपने शेयर्स खरीदे हैं तो फिर आप इस बायबैक में पार्टिसिपेट कर सकते हैं और ये फ़ायदा जो कैलकुलेशन हमने आपको बताई इतना फ़ायदा आपको मिल सकता है।
शुक्रिया पूजा। तो पूजा ने काफ़ी बेहतरीन और सरल ढंग से बता दिया कि जिन लोगों ने टीसीएस के बायबैक से फायदे के लिए शेयर खरीदे थे उनको किस तरह से इसमें रिटर्न आते हुए दिखेंगे। लेकिन एक एजम्पशन हमने लिया था, मान लीजिए कि आपने शेयर टेंडर किया और जो शेयर टेंडर में स्वीकार नहीं होते हैं वो आपके डीमेट में वापस आ जाएंगे। तो हम ये मान के चल रहे हैं कि आप या तो आप वो शेयर अपने कॉस्ट पे बेच देंगे या फिर उसको होल्ड करेंगे। इस एजम्पशन के साथ हमने पूरा कैलकुलेशन किया है और जो एंटाइटलमेंट के मुताबिक साढ़े तेरह परसेंट के आसपास एक्सेप्टेंस रेशियो है, अगर वो होता है अगर साढ़े तेरह परसेंट का, तो आपका जो फायदा होगा तकरीबन तीन परसेंट के आसपास का होगा। पचास परसेंट अगर आपके एक्सेप्ट होते हैं स्टॉक्स तो साढ़े दस परसेंट के आसपास का फायदा है, लेकिन फायदा उन्हीं को होगा जिनके डीमेट में तेईस फरवरी तक शेयर थे, यानी कि जिन्होंने इस बायबैक के लिए खरीदा था जिनको शेयर, उनके लिए आखिरी जो तारीख थी वो इक्कीस फरवरी थी। लेकिन आज।